नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत। स्वागत है आपका the secret of your life में। ये आपका अपना शो है। अपना इसलिए है क्योंकि आप इस पर भरपूर विश्वास करते हैं। प्यार इतना ज़्यादा मिल रहा है जितना हम सोच भी नहीं सकते थे। प्रोफेसर साहब तो कभी-कभी जब बात करते होते हैं तो आ, चलो जो लोग आते हैं उनके पास वो बात अलग है, लेकिन जो सिर्फ और सिर्फ जिनको कुछ प्रोफेसर साहब से कोई काम नहीं है, जिनकी ज़िंदगी में कोई ख़ास मुश्किल भी नहीं है, वो भी जब इस शो को देखते हैं तो प्रोफेसर साहब यही बात करते हैं कि जब वो मुझे मिलते हैं ये कहते हैं कि आपका शो बहुत बढ़िया था, और जब आपका शो देखते हैं चाहे हमें उससे कोई लाभ चाहिए या नहीं चाहिए लेकिन हम देखते ज़रूर हैं, चाहे हमें नौकरी चाहिए या नहीं चाहिए लेकिन फिर भी हम नौकरी वाला एपिसोड भी मिस नहीं करते हैं, क्योंकि आपके शो में सिर्फ और सिर्फ Astrology नहीं है, आपके शो में जीवन ज्ञान भी है। और जीवन ज्ञान कैसे मिलता है? जब कोई इंसान इतनी रिसर्च कर ले, जब इंसान का एक्सपीरियंस जो है वो खुद से बात करने लगे। लेकिन आज का जो एपिसोड है वो आसान नहीं होने वाला है। आज का जो एपिसोड है, हो सकता है कि मैं प्रोफेसर साहब से कुछ ऐसा पूछ लूं जिसके जवाब में या तो हमें बहुत सी रोचक चीज़ें मिले या फिर वो कह दें कि ये कैसा सवाल है। सो uh, हम शुरुआत तो करेंगे, लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है आपसे, हाथ जोड़ के गुजारिश है, वो ये है कि आप फ़ोन पे प्लीज़ उपाय मत पूछा कीजिए। फ़ोन पे उपाय नहीं मिल सकते। आप या तो घर बैठे इंतज़ार कीजिए कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसका हल जो है इस एपिसोड में आएगा, उस चीज़ का इंतज़ार कीजिए, या आप फ़ोन पे ये भी बोल सकते हैं जी हमें ये प्रॉब्लम है आप इस पे एपिसोड कीजिए, उस चीज़ को भी जो है वो प्रायोरिटी दी जाएगी। लेकिन आप बोलें कि व्हाट्सएप पे आप कुंडली अपनी भेज दें और उसके बाद आप ये एक्सपेक्ट करें कि आपको उसके जवाब मिलेंगे, तो दुख बहुत ज़्यादा है। आप अपॉइंटमेंट लेके लुधियाना के आउटलेट पे भी आ सकते हैं। सेवा हो रही है, सेवा होती रहेगी, आपके घर तक जाएंगे प्रोफेसर साहब, लेकिन उसका एक तरीका होता है। सो, आज का जो सवाल है मैं पूछने वाली हूँ, जिसकी मैं बात कर रही थी, आ, इन्होंने पिछले एपिसोड में बोला था कि हर इंसान में कोई ना कोई शक्ति होती है, अगर शक्ति होती है तो कमजोरी भी होगी। बहुत बहुत स्वागत है जी आपका।
नमस्कार।
शक्ति और कमजोरी की बात आज हम करेंगे और वन लाइनर सवाल है, एक लाइन में मैं पूछूंगी और आपको एक लाइन ही बतानी पड़ेगी पूरे एपिसोड में। पूरी एपिसोड में आप दूसरी लाइन पे नहीं आएंगे। तो आज का आपका एग्जाम है और आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आप पूरी दुनिया को एक लाइन में कैसे ठीक कर सकते हैं? पता है कर सकते हैं, लेकिन कैसे ठीक कर सकते हैं?
बहुत कठिन सवाल है। एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक कैसे किया जा सकता है? इस सवाल का जवाब मेरे ख्याल में किसी के पास नहीं होगा, लेकिन आपको दूंगा साइंटिफिक रीज़न के साथ। अगर मैं साइंटिफिक रीज़न नहीं दूंगा तो आपको पता कैसे चलेगा कि वाकई में ज्योतिष में इतनी ज्ञान है, इतनी शक्ति है कि पूरी दुनिया को ठीक किया जा सकता है, एक लाइन में किया जा सकता है।
सुनिए ध्यान से, पूरी दुनिया में बारह राशि, सात ग्रह, दो ग्रह राहु और केतु छाया ग्रह। ध्यान से सुनिए, एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक करने वाला हूं भाई, लेकिन समझाऊंगा साइंटिफिक रीजन के साथ, और बात सिर्फ एक लाइन की होगी। साइंटिफिक रीजन के साथ समझाने के लिए समय लगेगा, लेकिन सिर्फ बात एक लाइन की ही है। इस सवाल का जवाब मेरे ख्याल में किसी के पास नहीं है, लेकिन आपको साइंटिफिक रीजन के साथ बताऊंगा। बहुत अच्छा पूछा पुनीत जी ने आज। मैं भी चाहता हूं कि मेरे से ऐसे ऐसे क्वेश्चन किए जाएं ताकि क्या पता कि मेरे भीतर का भगवान है जो जवाब दे सकता है या नहीं दे सकता। लेकिन मैंने यही कहा हुआ है कि आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, पूरी दुनिया में कोई भी सवाल है आपका Astrology को लेकर, वो मैं जवाब दूंगा। पूरी दुनिया में सात ग्रह, बारह राशि, दो ग्रह राहु और केतु, तीन ग्रह और हैं जो है यूरेनस, प्लूटो और नेपच्यून। इन ये ये जो तीन ग्रह हैं ये दस दस साल रहते हैं, इनकी कैलकुलेशन हम बीच में नहीं लेते। पराशर ज्योतिष की बात कर रहा हूँ, जो वेस्टर्न Astrology है वो लेते हैं बीच में, मैंने वेस्टर्न भी कर रखी है। चलो, लेकिन एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक करने का इन्होंने सवाल किया है। होंगे, जरूर होंगे, पूरी दुनिया ठीक होंगी। अब सुनिए, जो ज्योतिष जानते हैं वो, जो ज्योतिष नहीं जानते वो, साइंटिफिक रीजन से बता रहा हूं। जिनके पास कुंडलियां हैं वो, लगन, लगन जो ज्योतिषी जानते हैं वो, एक नंबर लगन मेष लगन। पूरी दुनिया में जो मेष लगन के व्यक्ति हैं, अगर वो जल्दबाज अपनी छोड़ देंगे कामयाब हो जाएंगे। सुनिए, क्योंकि मेष लगन के व्यक्ति जल्दबाजी होते हैं, बहुत जल्दी करते हैं। कोई भी सामान दिया जाए उनको, ये जो आप काम कीजिए उससे जल्दी मुंह मोड़ लेते हैं, उसको बारीकी में करते ही नहीं। अगर वो बारीकी में करना शुरू कर दें, ध्यान से सुनिए मेरी बात, अगर वो बारीकी में करना शुरू कर दें, उनके जैसा काम पूरी दुनिया में कोई नहीं कर सकता। मेष लगन की बात की। जो ज्योतिष नहीं जानते, कुंडलियां खोलिए, एक नंबर जिसकी कुंडली में लिखा हो बीच में, वो मेष लगन की कुंडली होती है। एक नंबर मेष लगन। पूरी दुनिया का जो मेष लगन है, जितनी दुनिया में बारह तरह के लोग होंगे, बारह तरह के लोगों का जिसका मेष लगन है, उसके लिए एक लाइन में जल्दबाजी अगर छोड़ देंगे कामयाब हो जाएंगे। देखिए, एक लाइन में कर दिया मेष लगन वालों को ठीक। अब दो नंबर लगन वालों की बात आई, जो दुनिया में वृष लगन है, दो नंबर मैं निचोड़ दे रहा हूं क्योंकि इनकी बात का एक लाइन में जवाब और सही, और जो मैं बात बोलूंगा जिस जिसका लगन होगा वो हैरान हो जाएंगे। वाकई में अगर मैं जल्दबाजी नहीं करता आज मैं कहीं का कहीं होता। आज मैं अगर मैं जल्दी वो काम नहीं छोड़ता आज मैं कहीं का कहीं होता। ये मेष लगन की बात है। अगर मेष लगन वाले ये बोलते अगर मैं गुस्से से ये काम नहीं छोड़ता आज मैं कहीं का कहीं होता। ये मेष लगन वालों की बात है, एक नंबर लगन वालों की बात है। जो एक नंबर लगन है, सिर्फ एक लाइन में जल्दबाजी छोड़ देंगे, कामयाब हो जाएंगे। अब बात आई वृष लगन की, दो नंबर लगन की। दो नंबर लगन जिसका वृष लगन है वो अगर परिवर्तनशील हो जाएंगे कामयाब हो जाएंगे। एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। ऐसी बातें ना तो किसी किताबों में है और ना ही मिलेंगी। और लिख लीजिए, जो लगन होते हैं बारह, उनकी कमजोरियां बता रहा हूं, वो कैसी कमजोरियां होती हैं, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। पूरी दुनिया में जिसका वृष लगन है वो अगर परिवर्तनशील हो जाएंगे ठीक हो जाएंगे, वो कामयाब हो जाएंगे। वृष लगन होता है सांड का, सांड जैसे लोग होते हैं, जहां पे बैठते हैं अगले दिन आके वहीं पे बैठते हैं। सांड को बड़े ध्यान से देखना, उसको चाहे जो मर्जी बोला जाए वो वही चुप करके बैठे रहेंगे, अपना बैठे बैठे अपना, उसको चाहे कुछ भी मारते रहो वो चुप करके बैठे रहेंगे, कुछ नहीं काम करेंगे। ऐसे वृष लगन के लोग परिवर्तनशील नहीं होते। जहाँ पे बेड पड़ा है पड़ा है, जो काम कर रहे हैं कर रहे हैं, परिवर्तनशील नहीं होते।
लेजी भी होते हैं,
लेजी अलग चीज होती है। आपने एक लगन बोला, एक लगन की एक लाइन की बात पूरी दुनिया में सबको ठीक कर रहा हूं। बहुत अच्छा पूछा, लेजी भी होते हैं, लेजी होते हैं, लेकिन और लगन की बात है, ये लेजी नहीं होते, ये परिवर्तनशील नहीं होते, काम करने को तैयार रहते हैं, चे, चेंज बर्दाश्त नहीं, चेंज नहीं करते।
चेंज बर्दाश्त नहीं।
पूरी दुनिया में वृष लगन के लोग चेंजिंग नहीं लाते अपनी जिंदगी में। अगर चेंज ले आएंगे तो कामयाब हो जाएंगे। एक लगन पूरी दुनिया सात खरब की दुनिया है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कहते हैं ना, आज कितने लोगों का होगा लगन, वृष लगन, वो ठीक हो जाएंगे अगर परिवर्तनशील हो जाएंगे। निचोड़, ज्योतिष का निचोड़ दे रहा हूं आप सबको मैं। अब सुनिए मिथुन लगन की बात। मिथुन लगन वाले कामयाब क्यों नहीं होते? अगर वो टिक के बैठ जाएंगे कामयाब हो जाएंगे। निचोड़, मिथुन लगन दो बच्चों का साइन होता है, वो टिक के नहीं बैठते। बच्चों के साथ बच्चे, बूढ़ों के साथ बूढ़े।
स्त्रियों के साथ स्त्रियां बन जाते हैं, क्योंकि बुध नपुंसक ग्रह होता है। हंसते हैं, खेलते हैं, मजाक करते हैं, बच्चों के जैसे। बूढ़े हो जाएंगे तो भी बच्चों के जैसे, लेकिन उसका निचोड़ अगर वो टिक के बैठ जाएंगे कामयाब हो जाएंगे। देखिए कितनी आसान ज्योतिष कर दिया मैंने आपको, बता दिया कि एक लाइन में कैसे ठीक किया जा सकता है इंसान को। और इन्होंने बहुत अच्छा पूछा, एक लाइन में ठीक कीजिए, और एक लाइन में ठीक कर रहा हूं पूरी दुनिया को। मेष लगन के लोग क्या करते हैं, अगर गुस्सा छोड़ देंगे। वृष लगन के लोग अगर परिवर्तनशील हो जाएंगे, परिवर्तनशील नहीं होते, हो जाएंगे। मिथुन लगन के लोग अगर टिक के बैठ जाएंगे, वो टिक के बैठते ही नहीं, वो हमेशा भागते रहते हैं, वो कामयाब नहीं होंगे। इसीलिए क्योंकि वो कामयाब क्यों नहीं हो पाते, क्योंकि एक जगह पर टिकना ही नहीं, कामयाब कैसे होंगे। बहुत आसान है। ऐसे निचोड़ में जो बता रहा हूँ वो आपके ऊपर घटित हो रहे हैं, उसको आप सुधारिए, ठीक हो जाओगे। कितना आसान है ज़िंदगी को ठीक करना, हमें पता था आज तक, कभी सुनी है ऐसी बातें कि एक लाइन में हम ठीक कर रहे हैं आपको। अब बात आई कर्क लगन के। कर्क लगन देखिए, ध्यान से सुनिए। पानी है, पानी को आप पाखड़ा बन को बांध दोगे टूट जाएगा बन। नहर चल रही है, बन बांधो ऊंचा सा, उधर से निकल जाएगा। ये कभी भी दब के नहीं रहते। हालांकि कर्क लगन पानी का होता है, भोले होते हैं, लेकिन किसी के अंडर काम करते ही नहीं, सुनते ही नहीं किसी की बात। वो अगर बातें सुननी शुरू कर देंगे, अंडर काम करना शुरू कर देंगे, कामयाब हो जाएंगे। निचोड़, लगनों का निचोड़ दे रहा हूं आप सबको मैं कि कैसे ठीक किया जाता है एक लाइन में बंदे को। और कर्क लगन क्या है, केकड़ा, चारों तरफ टांगे फैलाता है, टेढ़ी चाल होती है, उसको ठीक करना है। क्या पानी में रहता है, पानी को दबा सकते हैं, गुब्बारे में डालो गुब्बारा फट जाएगा। कभी भी इसको कभी नहीं हम दबा सकते, क्योंकि ये दबके रहता ही नहीं। अगर दबके रह जाए तो क्या लग जाता है, उल्ली लग जाती है। ध्यान से सुनिए, अगर पानी खड़ जाए तो उल्ली लग जाती है। ऐसे लोगों को भागना ही पड़ता है। ऐसे लोग कहते हैं मेरे अंदर से घबराहट होती है, मैं दब के नहीं रह सकता। ये कामयाब नहीं होते। जो कामयाब नहीं होते उनके लिए बता रहा हूँ, अगर वो दबना शुरू कर दे, लोगों की बातें सुननी शुरू कर दे, कामयाब हो जाएंगे।
सिंह लगन की बात आई, अब इनकी उस बात का जवाब दे रहा हूं, लेजी होते हैं। सिंह लगन के लोग लेजी होते हैं। पुनीत जी, सिंह लगन के लोग, सिंह क्या है? शेर। शेर का काम एकदम से स्पीड से भागते हैं, थक जाते हैं, ज्यादा नहीं भाग सकते, वो लेजी होते हैं। सुबह लेट उठना, लेट उठते उठते लेट हैं, लेकिन उठने के बाद टिक के नहीं बैठते। उनका एक मूल मंत्र, सुबह जल्दी उठना शुरू हो जाए, कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि सूर्य है, सूर्य की किरण को सुबह तड़के उठ के सुबह देखें, कामयाब हो जाएंगे। एक लाइन में ठीक कर रहा हूं पूरी दुनिया को, बारह ही लगन होते हैं पूरी दुनिया में। सिंह लगन के लोग जल्दी उठना शुरू कर दें, कामयाब हो जाएं। क्योंकि सिंह लगन होता है शेर का, सूर्य टाइम के पंचुअल होता है, निकलता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। ये उठने के बाद टिक के नहीं बैठते, लेकिन अगर सुबह जल्दी हो उठेंगे कामयाब हो जाएंगे। कन्या लगन, कन्या लगन के लोग दिमाग को बहुत घुमाते हैं, शरीर को उठाते ही नहीं। ये सिंह लगन से ज्यादा भी लेजी होते हैं, टाइम के पंचुअल नहीं होते। कन्या लगन के लोग अगर दिमाग की बजाय शरीर को दौड़ाना शुरू कर देंगे, कामयाब हो जाएंगे। एक लाइन में दिमाग को घुमाते हैं, दिमाग की बजाय शरीर को दौड़ाना शुरू कर दें, कामयाब हो जाएंगे। देखिए कितना आसान था, आधी दुनिया ठीक हो गई, छह लगन पूरे हो गए एक एक लाइन में। कन्या लगन के लोग अगर दिमाग की बजाय शरीर को दौड़ाना शुरू कर देंगे तो कामयाब हो जाएंगे। यानी कि कन्या लोग के लोगों को दिमाग बहुत दौड़ता है, बहुत तेज दिमाग घुमाते हैं, बैठे बैठे प्लान बनाते हैं, ये कर लूँ, वो कर लूँ, ये कर लूँ, साकार कुछ नहीं होता। जितने वो प्लान बनाते हैं उतना वो शरीर को दौड़ाना शुरू कर दें। सुबह जल्दी उठे, टाइम के पंचुअल हो जाए और जहां पे जाना है शरीर को भगाएं, कामयाब हो जाएंगे। यानी कि शरीर को भगाएं।
ये आ, मैं आपने जितने भी लगन बताए हैं तो एक आ, जो कॉमन बात निकल के ये सामने आती है कि सुबह जल्दी उठना जो है वो किसी ना किसी तरह से लाभ दे रहा है हर लगन।
बिल्कुल बिल्कुल सौ परसेंट। तभी तो मैंने बताया था उपाय में, आपको याद होगा, मैं सबको बताया था जो नौकरी चाहते हैं सुबह जल्दी उठना है, कामयाब हो जाएंगे। लेकिन हर एक लगन का एक मूल मंत्र भी होता है, हर एक लगन की एक अच्छाई भी होती है। लेकिन आज इन्होंने बात कही सही होने की, कि इंसान को सही कैसे किया जाता है पूरी दुनिया को एक लाइन में, वो पूरी करूंगा आज मैं।
फिर आपको बताऊंगा अरे भाई कौन सा लगन भगवान को पा सकता है, कौन सा नहीं पा सकता। फिर आपको बताऊंगा कौन सा जानवर भगवान को पा सकता है, कौन सा नहीं पा सकता, पता है आपको। फिर आपको बताऊंगा ये चौरासी लाख जूनों में कौन सा लास्ट इंसान, कौन सा जन्म जो होता है वो मनुष्य तक पहुंचता है। जो रेंगने वाले जीवों में से कौन सा जन्म होता है जो मनुष्य का अगला जन्म उसका मनुष्य का होने वाला था। ये बहुत बारीकी बातें हैं, बहुत गहरी बातें हैं। चलेंगे स्टेप बाय स्टेप। आज बात कर रहा हूं एक लाइन में सबको ठीक करने की। अब आई बात तुला लगन की। तुला लगन के लोग दुनिया को देते हैं एडवाइस, कामयाब हो जाते हैं, खुद के लिए कामयाब नहीं होते, निर्णय नहीं ले पाते अपने लिए। तुला लगन के लोग अगर सोचना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। ध्यान से सुनिए। अब इसके पीछे साइंटिफिक रीजन थोड़ा सा बता दूं, क्योंकि साइंटिफिक रीजन नहीं बताऊंगा इसके पीछे। अगर मैं साइंटिफिक रीजन सबके पीछे बताने लगा तो कम से कम 12 एपिसोड आपके यही हो जाएंगे। थोड़ा सा साइंटिफिक रीजन बता दूं सबके पीछे मोटा मोटा। तुला है तराजू, तराजू को हम ऐसे पकड़ते हैं, तकड़ी को। हमारे एक तरफ होते हैं वट्टे, एक तरफ होता है कोई सामान, सब्जी तरकारी कुछ बेचते हैं। तो जब हम यहाँ पे रखते हैं तो सब्जी या तो ऊपर जाती है या नीचे जाती है, कभी भी बराबर नहीं होती, वो हिलती रहती है। ऐसे लोग हाँ कंफ्यूज रहते हैं, निर्णय नहीं ले पाते। उनका पल्ला पहाड़ी भारी हो गया, क्या किया एक वट्टी और रख दी, ज़्यादा ऊपर हो गया, क्या किया सामान और रख दिया, ज़्यादा नीचे हो गया वट्टी और रख दी। जैसे कि पहले सुनार की होती थी तकड़ियाँ, कैसे क्या करते थे, कहते तोला मस्सा रत्ती होते थे ना, वो इतनी बारीकी में तोलते थे, फिर भी तकड़ी ऐसे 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 ऐसे। ऐसे लोग बहुत बारीकी में विचार करते हैं, सोचना बंद कर दे कामयाब हो जाएंगे। अपने लिए बहुत सोचते हैं वो इंसान। दूसरों को अगर कोई पूछना है, अरे भाई मैं ये काम कर रहा हूँ, कर दे यार तेरा काम हो जाएगा, ये तेरे लिए बहुत बढ़िया है। दूसरों को इतनी जल्दी बताते हैं, अपने लिए क्यों सोचते हैं? ये मैं साइंटिफिक रीजन से इसलिए बताया ताकि आपको पता चले जो मैं बात बता रहा हूं साइंटिफिक रीजन से बता रहा हूं और निचोड़ बता रहा हूं साथ में आपको, निचोड़, ज्योतिष का निचोड़। ऐसा एपिसोड आपने ना तो पूरी दुनिया में देखा होगा, ना ही कोई बताएगा। अगर किसी को पता होगा बताएगा ना, या तो पता होगा वो भूल चुके होंगे, अगर वो भूल चुके हैं तो याद फिर से आएगा। आज मैं बात जो बोल रहा हूं, तुला लगन के लोग अगर वो बारीकी में सोचना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। अब आई बात वृश्चिक लगन, आठ नंबर लगन की बात। अरे भाई आठ नंबर लगन बहुत अच्छा लगन है, भगवान को जल्दी पा लेते हैं, सबसे नजदीक भगवान के आठ नंबर लगन वाले होते हैं।
क्यों पता है आपको? क्योंकि आठ नंबर जो राशि हमारे गुप्त अंगों को आती है, ये गुप्त ज्ञान जान लेते हैं, ये भगवान को बहुत जल्दी पा लेते हैं। और गुप्त ज्ञान कब मिलता है? जब इंसान चुप हो जाता है। साइंटिफिक रीजन सुनिए ध्यान से, ये इंसान चुप हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे, बोलना कम कर देंगे, कामयाब हो जाएंगे। लेकिन वृश्चिक लगन है, बिच्छू है, बहसेगा तो जरूर, ये बहसेगा, ये बात बात पे झगड़ेगा। जब तक ये झगड़ ना ले खाना हजम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ग्रह ऐसे हैं। लेकिन इसका एक लाइन में निचोड़, ये झगड़ना बंद कर देंगे, कामयाब हो जाएंगे। देखिए कितनी गहरी बात बता दी मैंने। बहसना बंद कर देंगे, कामयाब हो जाएंगे। इसको कभी नहीं बहसना चाहिए। मौन व्रत, मौन, चुप। जब भी इन्होंने चुप्पी धारण कर ली, कामयाब हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि अंदर से ज्ञान आ जाएगा, क्योंकि भगवान के सबसे नजदीक वृश्चिक लगन होता है। ऐसी बातें कभी किसी किताबों में नहीं मिलेगी। फिर मैं दोहरा रहा हूं, ऐसी बातों को नोट किया कीजिए ताकि दुनिया का भला करना चाहते हो, जिसका ये लगन होगा उनको बता दीजिए, अगर कामयाब होना चाहते हो तो ये कर लीजिए। अब बाई बात धनु लगन की। धनु लगन के लोग जब भागना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। वो कैसे? धनु लगन का जो निशान होता है, चार पांव होते हैं घोड़े के, ऊपर जो धड़ लगा है इंसान का, हाथ में तीर कमान, बिन सोचे समझे बोल देते हैं, वही तीर बिना सोचे समझे छोड़ देते हैं, वही तीर अपनी छाती पे लगता है। ऐसे चार पांव दौड़ते रहते दौड़ते रहते, कभी उधर कभी उधर कभी उधर। सारा ज्ञान इसका, पूरा ज्ञान इसके भीतर ही होता है। लेकिन जब ये भागना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। लेकिन ऐसा कौन करेगा? देखिए एक लाइन में ठीक कर रहा हूं सबको, लेकिन अब पता नहीं कोई करेगा या नहीं करेगा। देखिए अब सुनिए बात, आई बात मकर लगन की। मकर लगन के लोग, मकर लगन के लोग अगर सफाई करनी शुरू कर देंगे अपने इर्द गिर्द की, कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि मकर क्या है? मगरमच्छ दलदल में रहता है। वो अपनी सफाई तो रखते हैं, इर्द गिर्द की सफाई नहीं रखते। अपने रूम की, अपने घर की पूरी तरह चमकना होना चाहिए। अगर मगरमच्छ साफ पानी में रहेगा तो दिखेगा, नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अगर मगरमच्छ दलदल में रहेगा तो नुकसान पहुंचाएगा, हर किसी को पकड़ के झपट लेता है। ऐसे इंसान मौके की तलाश में होते हैं। मकर लगन के लोगों के घर में खलारा होता है, अगर वो सफाई रखनी शुरू कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक कर रहा हूं।
कुंभ लगन के लोग, जो कुंभ लगन के लोग हैं, अगर उनके लिए मैं एक लाइन बोलूं वो हैरान हो जाएंगे, ऐसा कैसे? पुनीत जी भी पूछेंगे ऐसा कैसे? अगर वो लोगों का भला करना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। अब सभी अब ये सोचोगे भला करना बंद कर देंगे कामयाब हो जाएंगे। बताता हूं साइंटिफिक रीजन। कुंभ लगन क्या है? कुंभ लगन है मटका। मटके में क्या होता है? पानी। पानी को गर्म रखते हैं, वो ठंडा करके देता है। जब उसमें पानी नहीं होता तो लोग ठोकर मारते हैं, अरे अरे पानी नहीं है, कहीं और भागते हैं, उनसे सब मतलब निकाल लेते हैं, फिर वो बेचारा अकेला रहते हैं। सोच समझ के फैसला लीजिए, फिर भला कीजिए। आप आई बात मीन लगन की। मीन लगन के लोग अगर दिल को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे कामयाब हो जाएंगे। दिल के कमजोर होते हैं, जल्दी डर जाते हैं, मेरे लिए ये काम नहीं बना, मैं ये रिस्क नहीं ले सकता, मैं ये काम नहीं कर सकता। देखिए अब आपको एक लाइन में पूरी दुनिया को ठीक कर दिया ना। एक लाइन में पूरी दुनिया, बारह ही लगन होते हैं, तेरहवां लगन नहीं होता। मीन लगन लास्ट बारहवां लगन, अगर दिल को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। इसीलिए तो कहते हैं कि आपके जितने सवाल होंगे वो मैं दूंगा, चाहे एक लाइन में ही क्यों ना हो।
सवाल जो मैं अगला करने वाली हूँ क्योंकि वक्त कम है कि जैसे आपने बोला कि कुछ लोग लेज़ी हैं, कुछ लोग सफाई पसंद नहीं हैं, अपने अपने लगन के हिसाब से अगर वो अपने आप को बदल लेंगे तो सब सही हो जाएगा। अब लगन के अगर जैसे उनका लगन है, अगर उसके अपनी आदत के अगेंस्ट जाएंगे तो वो उनके लिए बहुत दिक्कत होगी, बहुत मुश्किल होगा।
बिल्कुल सही है। मैं बहुत अच्छा पूछा इन्होंने, सवाल एक ऐसा पूछ लिया आपको भी नहीं पता इन्होंने सवाल क्या पूछा, लेकिन इनका सवाल का जवाब साइंटिफिक रीजन से देता हूं। हर इंसान की कुंडली उसके एंटी होती है, ये किसी को नहीं पता। अगर वो अपनी कुंडली को, मैं आपको एक और चीज बता देता हूं, हमारे अंदर भी जो कुंडली है, चक्र है, वो उल्टे चलते हैं। ये अंदर की बातें हैं, ये किसी को नहीं पता। हर इंसान की कुंडली उसके उल्टी होती है, क्यों? क्योंकि उसके कर्मों का लेखा जोखा लेकर आती है। उन्होंने वो कर्म किया जाने में चाहे अनजाने में। हर इंसान, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो भला करना नहीं चाहता। हर इंसान भला करना चाहता है, हर इंसान जोगी बनना चाहता है, हर इंसान भगवान के पास पहुंचना चाहता है, लेकिन उसकी कुंडली पहुंचने नहीं देती। हर इंसान, कोई भी इंसान माड़ा नहीं है, बुरा नहीं है, पूरी दुनिया बहुत अच्छी है, लेकिन उसके ग्रह नहीं है, ऐसे होने नहीं देते। क्यों? उसके उल्ट ही तो चलना है। अगर उसके उल्ट चलोगे तो प्रवृत्ति से ऊपर उठना शुरू हो जाओगे। जब प्रवृत्ति, जब ये ठान लोगे मैंने ये करना है, कामयाब हो जाओगे। हमें तो पता नहीं था इन बातों का।
हर इंसान की कुंडली में जो लिखा होता है, अगर उसके उल्ट चलेगा, लिखा है आपकी जिंदगी में राय दरबार, मैंने छोड़ दिया राय दरबार, नहीं लेना, फिर राय दरबार आपके पीछे पीछे भागेगा। अगर लिखा है आपके हाथों कत्ल होना, तो खून भी वग सकता है, खून निकल सकता है, बच जाएगा, क्योंकि कुंडली के उल्ट चलाना है आपको। अगर कुंडली के मुताबिक चलोगे फिर वो जिंदगी में कभी भी भगवान के पास नहीं पहुंच सकता। भगवान के पास क्यों पहुंचता है? जब आप अपनी कुंडली के उल्ट पहुंचते हो तो ये आप कर पाओगे, क्योंकि आपका अगर चंद्र स्ट्रांग होगा, चंद्र क्या है? चार नंबर राशि। गुरु कौन सी राशि में उच्च का होता है? चार नंबर राशि में। इसलिए जब शांति होगी, खुशी होगी, तभी तो भगवान को पाओगे। अगर इच्छाएं लेकर जा रहे हो, भूत प्रेत बनकर इसी मोहल्ले में, इसी गली में, इसी घर में ही घूमोगे और क्या करोगे? कभी भी इच्छाएं पूरी करनी है तो ठान लीजिए मैंने ये करना है। इन्होंने सवाल बहुत अच्छा किया कि अगर हम कुंडली के उल्ट कैसे चल सकते हैं। आप चल सकते हो, कर सकते हो। एक लाइन में जो मैंने बताया वही करना शुरू कर दीजिए।
जी, आ, कुंडली के उलट चलने की बात की, ये बात मुझे भी बहुत अजीब लगी, जैसे आम लोगों को भी लग रही होगी अजीब। तो आ, कठिनाइयाँ तो आएंगी ना?
बिल्कुल आएंगी। जब परीक्षा लेते हैं तो कोई कठिनाई क्यों नहीं आती? आती है, लेकिन करना है आपने। मेष लगन के लोग, चलो साइंटिफिक रीजन से बता दूं, सारे तो नहीं साइंटिफिक रीजन से बता सकता, दो तीन बताऊंगा, समय बहुत कम है। मेष लगन के लोग, उनको काम दीजिए, बेटा ये चारों कापियां आपने पूरी करनी है। वो दो वर्के भरेगा, उठ जाएगा, पूरा करेगा नहीं। अब उनको बताइए, मेष लगन के लोगों को ध्यान से सुनिए जो मैं बोल रहा हूं, उनको प्यार से समझाया जाए, वो चार कापियां तो क्या चालीस कापियां भी एक टाइम बैठ के बना देंगे। प्यार से वो ठान लेंगे मैंने ये करना है। मंगल है, सिपाही, साइंटिफिक रीजन से बता रहा हूं, सिपाही को बता दीजिए ये जंग लगनी आपने जीतनी है, झंडा वहां खड़ा होना चाहिए, वो जाएगा, झंडा वहां लगाएगा। ठान लीजिए। अगर मेष लगन के लोग कहेंगे मैंने ये चारों कापियां लगानी है, और जो मेष लगन का इंसान कर पाएगा पूरी दुनिया में कोई और लगन नहीं कर पाएगा।
आपका कहने का ये मतलब है कि इच्छा शक्ति सबसे ऊपर है?
ऊपर है। जो इंसान इच्छा चाहता है मैं करना चाहता हूं, वो कर सकता है, होगा, लेकिन चंद्र को स्ट्रॉन्ग कीजिए। वही बात आ गई, मंगल को कौन बल देता है? चंद्र। कैसे? अरे भाई लक्ष्मी योग होता है मंगल और चंद्र का।
कुंडलियां ऐसे ही नहीं बनाई गई थी, ग्रहों को ऐसे ही नहीं मेल किया गया था, ग्रहों को मैचिंग करना बहुत कठिन था। वो ऋषि हमारे कैसे होंगे जिन्होंने ग्रहों को मैचिंग किया। कलर का आप देखिए, पहले रेड बत्ती होती है, फिर ऑरेंज होती है, फिर ग्रीन होती है। पहले ग्रीन होती है, फिर ऑरेंज आती है, फिर रेड आती है। ऑरेंज क्या है? आपको सावधान। अभी देखिए रेड क्या है? ग्रीन, आ जाइए। और रेड क्या है? स्टॉप, खड़े हो जाइए, खतरा है। ग्रीन है क्या है? आ जाइए। अरे कॉम्बिनेशन देखिए कितना अच्छा है। और जो ऋषियों मुनियों ने हर चीज के पीछे किया, कैसे? क्योंकि रेड के साथ बिल्कुल भी ग्रीन नहीं लगा सकते थे। क्यों? मंगल के साथ बुध एंटी होते हैं। और एक दफा तो मैंने अभी भी देखा मूंगे के साथ किसी ने पन्ना पहना हुआ था। स्टोनों की बात मेरे अंदर से जा गई, चलो वो मैं फिर करूंगा।
लेकिन इस पे इस पे हम आपको बात करने नहीं देंगे क्योंकि वक्त जो है वो बिल्कुल ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया है। आपका धन्यवाद करेंगे, लेकिन स्टोन्स की बात जो है ये ज़रूर वादा करके जाते हैं कि एपिसोड्स में करेंगे, अगले आने वाले एपिसोड्स में, क्योंकि कॉम्बिनेशन, प्रोफेसर साहब कहते हैं कि अगर कॉम्बिनेशन सही से ना हो तो ज़िंदगी जो है वो किसी और ही रास्ते पर चल निकलती है। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही, धन्यवाद।